नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube channel N.P Group में। तो दोस्तों देखिए, jewar airport की एक और लेटेस्ट खबर आई है, नई खबर आई है, नई दोस्तों न्यूज़ है ये, जिसमें कि वहाँ पे jewar airport में जिनकी जो ज़मीन गई है जेवर एयरपोर्ट के लिए, जो ज़मीन आई है, जो ज़मीन के प्रभावित हैं, उनके लिए दोस्तों जेवर बांगर में बसाने का कार्य अगले महीने से शुरू होने जा रहा है। तो दोस्तों उनको वहाँ पे बसाया जा रहा है जेवर बांगर में, जिनकी जेवर एयरपोर्ट में ज़मीन गई है उनको जेवर बांगर में बसाया जा रहा है। और देखिए साथ ही साथ उनको सारी सुविधाएँ भी दी जा रही हैं, पानी से लेकर के लाइट की, पक्की सड़क की सारी सुविधाएं उनको मिल रही हैं दोस्तों। इसमें पूरी जानकारी इस वीडियो में, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। ये वीडियो आपको कहीं भी छोड़नी नहीं है, मिस नहीं करनी है, पूरी वीडियो देखनी है, तभी आपको पूरी जानकारी मिलेगी। तो बने रहिए हमारे साथ। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, पुनर्वास के लिए जेवर बांगर में अगले माह से शुरू होंगे विकास कार्य। तो देखिए पुनर्वास के लिए जेवर बांगर में अगले महीने से शुरू होने जा रहा है कार्य, जिसमें कि फुल सुविधाएं दी जा रही हैं। तो इसकी और भी जानकारी ले लेते हैं, तो बने रहिए हमारे साथ। जागरण संवाददाता, ग्रेटर नोएडा। नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए अधिग्रहित जमीन के प्रभावित परिवारों को बसाने के लिए जेवर बांगर में अगले माह से ढांचागत विकास कार्य शुरू हो जाएंगे। ग्रामीणों के लिए विकसित किए जा रहे सेक्टर में पाइपलाइन से पानी की सप्लाई होगी, स्ट्रीट लाइट, पक्की सड़क आदि की सुविधा होगी। बिजली की बेहतर व्यवस्था के लिए तैंतीस के वी सब स्टेशन बनाया जाएगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो जेवर एयरपोर्ट के लिए अधिकृत ज़मीन की गई थी, उनसे प्रभावित परिवारों को यहाँ बसाने के लिए जेवर बांगर में अगले महीने से काम शुरू होने जा रहा है। और देखिए साथ ही साथ उनको सारी सुविधाएं भी दी जाएंगी, जैसे कि पानी की सप्लाई, स्ट्रीट लाइट, पक्की सड़क, ये सारी सुविधाएं उनको मिलेंगी। और बिजली को बेहतर बनाने के लिए वहाँ पे तैंतीस के वी सब स्टेशन बनाया भी जाएगा। इन कार्यों के लिए यमुना प्राधिकरण निविदा जारी कर चुका है। माह के अंत तक ठेकेदार का चयन हो जाएगा। तो देखिए ये सब के लिए यमुना प्राधिकरण ने निविदा जारी कर दी है और अगले महीने से, अगले महीने तक ठेकेदार का चयन हो जाएगा। जो वहाँ पे बनाने वाला जो काम करेगा वो ठेकेदार, उसका अगले महीने चयन हो जाएगा। नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए छः गांव रोही, पारोही, दयानतपुर, किशोरपुर, रनेहरा, बनवारीवास की तेरह सौ चौंतीस हेक्टेयर ज़मीन अधिग्रहित की गई है। इससे रोही व दयानतपुर गांव के तीन माजरे पूर्ण रूप से प्रभावित हुए हैं, जबकि किशोरपुर आंशिक रूप से प्रभावित है। इन ग्रामीणों को पुनर्वास एवं पुनर्व्यवस्थापन जेवर बांगर में किया जाएगा। देखिए दोस्तों, ये जो छह गाँव थे, रोही, पारोही, दयानतपुर, किशोरपुर, रनेरा और बनवारीवास, इनकी जो तेरह सौ चौंतीस हेक्टेयर ज़मीन थी वो अधिकृत की गई है। और इसमें रोही और दयानतपुर गांव के तीन माजरे पूर्ण रूप से प्रभावित हुए हैं, पूरी तरह से प्रभावित हो चुके हैं वो। तो इन ग्रामीणों को, इन जो गांव के जो परिवार हैं, उनको वहाँ पे जेवर बांगर में बसाया जा रहा है और उनके पूरी सुविधाएं दी जा रही हैं। जिला प्रशासन यमुना प्राधिकरण को जेवर बांगर में भूखंड विकसित करने के लिए सूची सौंप चुका है। छत्तीस सौ सत्ताईस परिवार का पुनर्वास किया जाएगा। तो देखिए, जिला प्रशासन ने यमुना प्राधिकरण को जेवर बांगर में बसने के लिए सूची सौंप दी है, जिसमें कि छत्तीस सौ सत्ताईस परिवार का पुनर्वास किया जाएगा। दिसंबर में शुरू होंगे विकास कार्य। प्राधिकरण अगले माह से जेवर बांगर में विकास कार्य शुरू कराएगा। विकसित होने वाले सेक्टर की चार दीवारी, सड़क, तीन ट्यूबवेल, आंतरिक सड़कें, सीवर ड्रेन, पेयजल पाइप लाइन, ओवरहेड टैंक, तैंतीस व ग्यारह केवी सब स्टेशन, भूमिगत बिजली लाइन व स्ट्रीट लाइट व तैंतीस केवी सब स्टेशन को दो सौ बीस केवी सब स्टेशन से जोड़ने के लिए बिजली लाइन आदि बनाई जाएंगी। इस पर दस हज़ार दो सौ चौरानवे दशमलव तीन दो लाख रुपये खर्च होंगे। तो देखिए दोस्तों, अगले महीने से जेवर बांगर में विकास कार्य शुरू हो जाएंगे और जो वहाँ के जो सेक्टर बनने जा रहे हैं उनकी चार दीवारी सड़क, ट्यूबवेल, सीवर लाइन, पेयजल पाइप आदि इसमें सारी चीज़ें कराई जा रही हैं, सब उनको सुविधा दी जाएगी। और देखिए यहाँ पे स्ट्रीट लाइट भी लगाई जाएंगी, बिजली की बिजली लाइन, और उनको यहाँ पे फुल सुविधा दी जा रही हैं। घर घर पहुँचेगा पानी, बिजली की नहीं होगी किल्लत। तो देखिए दोस्तों, घर घर पानी पहुंचाने की बात की जा रही है और बिजली की भी कोई किल्लत नहीं होगी, फुल बिजली इनको मिलेगी, फुल सुविधाएं मिलेंगी। पुनर्वास के बाद ग्रामीणों को बिजली पानी की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। पाइपलाइन के जरिए घर घर तक पानी पहुंचेगा। इसी तरह भूमिगत बिजली होने से फॉल्ट आदि की समस्या से निजात मिलेगी। सब स्टेशन बनने से ग्रामीणों को बिजली समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे इन ग्रामीणों को बसाने के बाद में बिजली की और पानी की समस्या सब खत्म हो जाएगी, इनको किसी भी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। और साथ के साथ जो बिजली के फॉल्ट वगैरह होते हैं उनसे भी इनको इस समस्या से निजात मिलेगी।
जेवर बांगर में पुनर्वास एवं पुनर्व्यवस्थापन कार्य के लिए यमुना प्राधिकरण को नोडल एजेंसी बनाया गया है। विकास एवं निर्माण कार्यों के लिए निविदा निकाली जा चुकी है। अगले माह से कार्य शुरू हो जाएंगे। तो देखिए जेवर बांगर में यहाँ पे पुनर्वास के लिए अगले महीने से कार्य शुरू हो जाएंगे और विकास और निर्माण के कार्य की निविदा भी निकाली जा चुकी है। तो दोस्तों ये जानकारी थी और ये सब डॉक्टर अरुणवीर सिंह ने इस जानकारी को दिया है। जो सीईओ यमुना प्राधिकरण के जो सीईओ हैं उन, उन्होंने इस जानकारी को बताया है। तो दोस्तों ये जानकारी थी jewar airport की और उनके जो वहाँ के जो परिवार हैं, जो जेवर एयरपोर्ट की ज़मीन गई है, उनको देखिए जेवर बांगर में बसाया जा रहा है और पूरी उनको सुविधा दी जा रही है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो आप इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और इस वीडियो को लाइक करिए। धन्यवाद दोस्तों।